ओम शांती उन्निस आठ दो हजार बीस की साकार मुरली मीठे बच्चे अभी तुम्हारी सुनवाई हुई है आखिर वह दिन आ गया जब तुम उत्तम से उत्तम पुरुष इस पुरुषोतम संगम युक पर बन रहे हो प्रश्न हार और जीत सम्मंदित कौन सा एक ऐसा ब्रस्ट कर्म है जो मनश्य को दुखी करता है उत्तर जुआ बहुत मनश्यों में जुआ खेलने की आदत होती है यह ब्रस्ट कर्म है क्योंकि हारने से दुख जीतने से खुशी होगी तुम बच्चों को बाप का फर्मान है बच्चे दैवी कर्म करो ऐसा कोई भी कर्म नहीं करना है जिसमें टाइम वेस्ट हो सदा बेहत की जीत पाने का पुरुशार्त करो गीत आखिर वह दिन आया आज ओम शांती धारना के लिए मुख्यसार पहला एक-एक अविनाशी ज्यानरत्न जो पदमों के समान है इन में इन से अपनी जोली भर बुद्धी में धारन कर फिर्दान करना है दूसरा श्री श्री की श्रेष्ट मत पर पूरा-पूरा चलना है आत्मा को सतो प्रदान बनाने के लिए देही अभिमानी बनने का पूरा-पूरा पुरशार्त करना है बर्दान मन-मनाभव की बिधी द्वारा बंधनों के बीज को समाप्त करने वाले नस्टो मोहा स्मृती स्वरुब भग बंधनों का बीज है सम्मंद जब बाप के साथ सर्व सम्मंद जोड लिए तो और किसी में मोह कैसे हो सकता है बिना सम्मंद के मोह नहीं होता और मोह नहीं तो बंधन नहीं जब बीज को ही ख़त्म कर दिया तो बिना बीज के ब्रक्ष कैसे पैदा होगा यदि अभी तक बंधन है तो सिद्ध है कि कुछ तोड़ा है कुछ जोड़ा है इसलिए मन मनावों की विधी से मन के बंधनों से भी मुक्त नस्च मुहा स्मृती सुरूप बनो फिर यह शिकायती समाप्त हो जाएंगी कि क्या करें बंधन है कटता नहीं स्लोगन ब्रामन जीवन का सास उमंग उच्साह है इसलिए किसी भी परिस्तिती में उमंग उच्साह का प्रेशर कम ना हो ओम शान्ती आत्म परिवर्तन करेगा विश्व परिवर्तन आत्म चिंतन से ही होगा